गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सभी लोग सब लोग जॉइन कर लिए हो कोई दिक्कत नहीं कि नहीं लोगों को तो करते हैं हम लोग क्लास को शुरू और पढ़ना करते हैं चालू आपको मैंने कल जो था मैंने फीजिकल कॉांटिटीज को दो पार्ट में हमने क्लासिफाइड किया था वेक्टर के बारे मैंने आपको इन्फोर्मेशन फिर रिपर्जेंटेशन और वेक्टर के बारे मैंने आपको बताया था और रिपर्जेंटेशन और वेक्टर के बाद हमने आपको कार्टीजन कोडिनेट और पोलर कोडिनेट के बारे में आप को information दिया था और कार्टिजन कोडिनेट में मैंने एक पॉइंट का हमने location आपको दिया एक पॉइंट का 거지 दिया और डिस्टे न्स फर्मूला से हमने उस पॉइंट के लिए कि क्या व्यल्व हमारा हो सकता है और फिर हमने उसको पोलर कोडिनेट में जर्माल आज इसका रिप्रजेंटेशन हमने किया तो पोलर कोडिनेट में आपको मैंने बताया कि देखी कि आपका जब काटीजन कोडिनेट में वैलू आपका दिया हो रहेगा तो पोलर कोडिनेट में वैलू दे रहेगा तो हम काटीजन में जा सकते हैं आज हम काटीजन में आपको दिया ठीक है अब चलिए तो प्यारे बच्चों इससे आगे आज हम लोग पढ़ते हैं यहां तक तो आप लोगों सब लोगों को क्लियर कोई तरह का डाउट तो नहीं मेरे प्यारे बच्चों बता दो जरा यहां तक किन्हीं लोगों को हैना यहां तक किनी लोगों को कोईины किसी भी तरह का मालिज़े कोई confusion मैं उम्मीद करता हूं कि किनी लोगों को कोई confusion तो नहीं हुआ होगा है ना सारा कुछ हप लोग का clearer है आपने notes बना लिया होगा आपने revision कर लिया होगा है ना तो चलो प्यारे बच्छो करते हैं start है ना पढ़ाई अब आज फिर से हम लो Cartesian coordinate और polar coordinate तो कल मैंने आपको polar coordinate में देखे तो कल मैंने polar coordinate में आपको एक point को मैंने mention किया था ध्यान दीजिए यह point P जिसका आपका आर कोमा point आपका आर कोमा थीटा था इसका मतलब है कि आपका origin से लेके यह distance आपका यह distance जो आपका origin से लेके पी तक जो है यह distance आपका आर है और x-axis के साथ यह थीटा एंगल इसका बन रहा है तो कल मैंने आपको by the help of trigonometry मैंने आपको बताया था कि यहां से अगर आप perpendicular ड्रो कर दोगे तो यह राइट एंगल ट्रेंगल हो जाएगा और आपने यहां पर इसका value निकाला था आर कोस थीटा और इसका कार्टिजन कोडिनेट में अगर convert करना चाहेंगे तो आपका आर कोस थीटा कोमा आर साइन थीटा आपका यह हो जाएगा चलो तो फिर से ध्यान दीजे कार्टिजन कोडिनेट में आपका मालीजे कि यह आर कोस थीटा कोमा आर साइन थीटा अपने value तो आपने value तो इसका न क्या इसको r cos theta और r sin theta तो अगर यह x1 y1 का value है तो यह आपका x2 y2 का value होगा तो distance formula अगर हम लोग लगा दें यहाँ पे op equal to अगर distance formula क्या पढ़े हो आप x2 minus x1 का square सब लोग पढ़े हो तो x2 यहाँ पे r cos theta minus 0 का square और फिर आपका r sin theta minus 0 का square करोगे ना इसको मैं क्या मान लिया इसको मैं x2 और y2 मान लिया इसको मैं x1, y1 मान लिया ठीक है ना तो क्या x2 minus x1 का square plus y2 minus y1 का square तो क्या हो जाएगा प्यारी बच्चों देखो तो यहाँ पे r square sin square theta plus एक मिनट एक मिनट एक मिनट यहाँ पे तो पहले हम लोग करें यह भेल होगा ना r square cos square theta फिर पलस आपका r square sin square theta तो यहाँ से क्या करेंगे प्यारी बच्चों r square को हम लोग common ले लेंगे तो cos square theta plus sin square theta तो cos square theta plus sin square theta equal to आप 1 जानते हो तो क्या हो जाएगा root under r square into 1 यानि r square जो की value आपका r यानि op का जो value आपको पहले से दिया गया है वही value आपका फिर से Cartagen coordinate में convert करके और आप जब इसको distance formula पर put करते हो तो आपको यहीं आता है यहीं पर दूसरी बात ना प्यारे बच्चों जो हम लोगों को सीखना और समझने के लिए जो मैं बात आपको अभी स्टार्ट किया हूँ चुकि वेक्टर जो हमारा है न टोटल geometrical meaning जब तक हम लोग अच्छे से नहीं समझेंगे तो थोड़ा सा वेक्टर समझने पढ़ने में और question solve करने में थोड़ी कटना ही होगी तो अब आईए तो आप मालेजे कि कोई location अगर आपको कोई location अगर आपको दिया हुआ है ध्यान दीजे कि एक point हम लोग यहाँ पे P ल से last class में भी आपने निकाला ही है कि इसका value क्या हो जाएगा x square plus y square हो जाएगा हा या ना अब देखो तो हम मालेते हैं कि इसका जो जुकाव है ना यह जो inclination यह जो angle है ना यह मालेते हैं हम लोग theta है कितना है theta तो यहाँ से जब तुम एक imaginary line अगर perpendicular लाओगे तो यह तो तु y by क्या हो जाएगा x तो theta एकोल टू क्या हो जाएगा 10 inverse y by x समझ रहे हो ना आपका 10 theta एकोल टू y by x तो theta एकोल टू क्या हो जाएगा आपका 10 inverse y by x अब हम इस point को जो Cartesian coordinate में है इसको हमको polar coordinate में बदलना है तब polar coordinate में आपका क्या होता है r, theta तो r का value कितना है r का value कितना निक x square plus y square है ना कोमा आपका theta का value तो theta का value कितना है 10 inverse इसको क्या पढ़ेंगे 10 inverse y by x तो देखो तो आपका ये आ गया Cartesian coordinate से polar coordinate में हम लोग चले गए अब चलिए प्यारे बचो जस्ट अब इसके बाद हम लोग धियान देते हैं यहां पर कि अगर मालो अब अब दूसरी बात यहां पर आते हैं एक ही माली स्लाइट पर मैं आपको बता दूँ ध्यान दीजेगा कि अब अगर कोई point अगर P है जिसका coordinate सर X,Y है अब इसको अपन वेक्टर के रूप में रिपर्जेंट करना वेक्टर भी जैसे आपके पास coordinate जेमेटरी में polar coordinate और Cartesian coordinate के दौर आप किसी point को किसी line को आप रिपर्जेंट कर रहे हो तो vector भी एक representation ही है यह भी एक maths का ही पाट है लेकिन physics में इसका पढ़ना है और physics में इसका applications है और physics से ही इसका मालिजे invention यह खोज हुआ है इसे आप जब 12th class में जो भी बच्चे हमारे maths वाले हैं जब आप class 12th में आओगे तो हापे vector algebra पूरे आपको पढ़ना है तो physics का जो vectors है वो अलग applications है और maths में general उसका मालिजे कि जो applications है वो आ represent करना चाहते हैं अगर इसको हम लोग vector form में represent करना चाहते हैं तो क्या करेंगे तो आपको देखिए O से P नजी इसका direct जो आपका coordinate है क्या X I cap लग जाएगा और फिर Y J cap आपका हो जाएगा O P vector पढ़ेंगे इसको यह line क्योंकि किसी point का तो कोई direction होगा नहीं और vector के पास तो magnitude और direction दोनों होते हैं आपका Cartesian coordinate में आप किसी point का location देते हो तो point का कोई direction थोड़े होगा अगर यहाँ पे एक point आप यहाँ ले लिए तो इसका क्या direction है इसका location होगा लेकिन एक line का direction होता है कि O से start हो रहा है P पे खत्म हो रहा है या P से start हो रहा है O पे खत्म हो रहा है उसक आपका direction होता है तो line का हम vector form में represent कर सकते हैं तो op line को जब vector form में represent करते हैं तो ये आपका x i cap plus y j cap इसका होता है अब sir तो ध्यान दो तो अभी op के पास magnitude और direction दोनों है यहाँ पे जो op vector लिखे हैं इसके पास magnitude भी है और इसके पास direction भी है अब हमको सिर्फ इसका चाहिए क्या magnitude तो मैं यहाँ पे लिखूंगा magnitude of magnitude of op vector यह समयने आपको पढ़ा रखा है तो आपका magnitude of op vector के लिए हम लोग निकालते हैं कल भी बताये थे इसका निकालते हैं modulus और जब modulus लगाओगे तो यहाँ पे लग जाएगा आपका क्या square root लग जाएगा और i के साथ आपका क्या है x तो j के साथ क्या है y तो y का square x square plus y square तो इसी को अब जब vector को हम modulus ले लिए तो हम इसको अब op लिख सकते हैं यानि अब इसके पास किसी भी vector का modulus निकालने के बाद ध्यान देना है प्यारे बच्छों कि जब हम किसी vector का अगर modulus निकालेंगे तो modulus का मतलब ही होता है कि उसको direction को हट ताके सिर्फ उसका magnitude अगर माले जी कोई vector है हमारे पास let that a vector equal to 2 cm in east यानि definitely है कि 2 cm जो displacement है वो east में है तो जब उस vector का आप modulus निकालोगे तो in east का मामला खतम अब value सिर्फ क्या आएगा आपका 2 cm आगा क्योंकि 2 cm magnitude है तो आपका यहां से op equal to क्या आगया root under x square plus y square तो देख प्य में निकाले हो यह value क्या आपका vector में सिर्फ representation ना लग है सिर्फ इसको represent करने का तरीका अलग है बाकि ओपी का जो length है ओपी line का जो length है वो vector में भी आपका वही है वो आपका Cartesian coordinate में भी वही है और वो आपका polar coordinate में भी वही है अंतर सिर्फ क्या है कि जब हम polar Cartesian में represent करते है त direction में होता है अब यहीं पे प्यारे बच्चों में बात करूँ ध्यान देना है कि अगर सर अगर आप लोग का एक्छा है अगर मन में तो एक प्रसना रहा होगा कि अगर सर एक point P जो R, theta है अगर यह polar coordinate में है तब आप इसको कैसे vector में represent करोगे है ना तब आप इसको कैसे vector में represent करोगे तो देखो तो प्यारे बच्चों एकदम very simple यह कि अगर मालेजे यहां से हम लोग एक imaginary line अगर यहां पे एक perpendicular draw कर दें तो आपने अभी तुरंत इसका calculate किया है ना कि R, cos, theta और यह आपका R, sin, theta इसके बारे में प्यारे बच्चों मैंने कल पूरा आपका calculation करा दिया था जो भी बच्चे अगर आज के live class में अगर जुरे होंगे तो वो ना कल के video को देख लेंगे मैंने कल देखिया आपको यहां पे मैंने पूरा calculation आपका कि कैसे यह R, cos, theta कैसे यह आपका R, sin, theta आ गया इसके बारे में मैंने आपको बता रखा है तो आप एक बार पीछे के lectures पे जाएंगे और इसको आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा अब एक ही बात को अगर regular लेके चलेंगे कोमा R, sin, theta अब इसो ओपी को अभी तो अल्रेडी हमारे पास R है न यह जी और यह एंगल ना आपका theta है तो देखो R, vector को R, vector लिखेंगे न इसको R, vector लिखो या तुम इसको क्या लिखोगे ओपी वेक्टर लिखोगे तो क्या हो जाएगा इसके जगापे R, cos, theta, x का value है न और R, sin, theta किसका value है Y का तो क्या हो जाएगा R, cos, theta, i, cap पलस R, sin, theta, j, cap अगर इसका भी magnitude की बात करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं हम modulus of vector ले लेंगे इसको क्या पढ़ते है Mod नहीं, पलस माइनश 3 में जब आप लेते हो इसको mod पढ़ते है मोड पढ़ते हैं, समझ गहें लेकिन यहाँ पे जो लेते हो इसको पढ़ते है seeks modulus में आपका मोड पढ़ते है modulus of vector ठिक है, तो R, students, R, vector का modulus निकालोगे तो क्या मैंने बतायागे पहले आप square root लोगे i के साथ क्या है तो i के साथ आपका r cos theta का square हो जाएगा और यहाँ पे r sin theta का आपका square हो जाएगा तो value आपका यहाँ से देखो तो r square cos square theta फिर r square आपका sin square theta तो क्या करें हम लोग r square को अगर common कर लेंगे तो cos square theta plus sin square theta तो cos square theta plus sin square theta equal to 1 होता है ना बचवा तो देखी यहाँ पे तुम्हारा r vector का जो तुम modulus निकाले हो वो root under आपका r square that is r यानि magnitude तो वही है magnitude में कोई change आपका नहीं हुआ है कि आप हमसे क्या कोई जरूरी questions पूछ रहे हैं या आप ऐसे और मैं पहले ही आपको बताया और necessary comment से बचिए पढ़ने के लिए हम लोग सुबह में 7-11 आपका time एकदम prime time आपको हम दिये हैं इस time के लिए हर batch का demand आ रहा है लेकिन मैंने आप लोगों को चुना क्यूंकि आप उस विधा को खराब करना चाहिए जब हम आपको online में पढ़ा रहे हैं तो आप इसके लिए महनत कीजिए जबकि मैं एक बहाना आपको दे सकता था कि बेटा आपका अभी government के द्वारा heatwave के कारण institute को holiday मतलब छुटी कर दिया गया बंद कर दिया गया ताप ऐसा करो 10 दिन व पायदा आप उठाईए ऐसे मतलब नहीं यह करना है चलो प्यारे बच्चों यहां तक सब लोगों को अच्छे से समझ में आया कि नहीं लोगों को कोई दिक्कत कोई confusion चलिए अब देखते हैं प्यारे बच्चों अब इसके बाद मैंने आपको polar coordinate, Cartesian coordinate इन सारे चीजों के ब बारे में बता दिया, अब देखते हैं तो थोरा सा और हम लोग अब आते हैं topic पे पीछे चलते हैं हम लोग यह Y हो गया, यह Z हो गया, तो definitely आपको हम कल क्या बताए थे ना कि X के लिए आपका direction क्या, I cap, Y के लिए क्या, J cap और Z के लिए क्या, K cap तो हम यहाँ पे origin के respect में क्या लिखेंगे, O P vector, और O P vector equal to क्या हो जाएगा बाभूरे, X I plus Y J plus Z के, यह आपका आगया इसका vector में representation, अब इसी में मालो कि फिर से बात करते हैं हम लोग, इसका अगर magnitude की हम लोग बात करेंगे, तो कुछ ने करना है यहाँ पे, O P vector का हम लोग क्या करेंगे, mod लेंगे, modulus लेंगे, mod नहीं, क्या लेंगे, modulus और यहाँ पे I cap है, तो क्या हो जाएगा, X square, फिर Y square, और फिर आपका Z square, जो I cap के साथ है, उसका square, प्लस जो Y cap के साथ है, जो Z cap के साथ है, उसका square हम लोग कर लेंगे, अब मेरे प्यारी बच्चों, इसी में आप next, इसको यहाँ पे समझने के बाद हम आते हैं, यहाँ पे, और आपको मैं न, ध्यान दीजी, कुछ-कुछ मैं points आपको देता हूं लेके, और इस point को आपको, मालो कि एक P point है, जिसका coordinate आपके पास 2,3 है, एक आपके पास minus 3,4 है, है न, एक point आपका यहाँ पे, एक point आ मैं यहाँ पे ले लेता हूं, प्यारे बचवा, जिसका आपका minus 2, minus 2 आपका coordinate है, और एक मैं यहाँ पे लेता हूं, जो कि आपका 4, minus 3 आपका coordinate है, ठीक है, अगर इस तरह से माल लेजे कि आपको चारो coordinate में, यानि आपका first quadrant, first quadrant, second quadrant, third quadrant और fourth quadrant में, आपको मैंने चार point दीए ह इसको vector form में आपको represent करना है, तो यह point P माल लेते हैं, इसको Q माल लेते हैं, इसको R माल लेते हैं, और इसको S माल लेते हैं, देखो तो प्यारे बच्चों, यहाँ से सबसे पहले एक line आपको यहाँ मिलाओगे, तो यह तुम्हारा होगा OP vector, फिर इसको मिलाओगे, यह क्या होगा oq vector इसको मिलाओगे एक minute इसको जब मिलाओगे तो ये तुम्हारा क्या हो जाएगा os vector और उसके बाद आप इसको जब आप मिलाओगे तो ये आपका हो जाएगा o pq ये तो r न था ये आपका s है तो एक एक minute एक minute हाँ ये आपका हो जाएगा os vector रुको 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 ये आपका os vector तो ये आपका or vector तो चलो तो हम सब का value अब यहां पर लिखना शुरू करते हैं बताना आपको हम शुरू करते हैं चलो तो देखो तो सब सब पहले हम लोग लिखते हैं यहां पर op vector तो op vector जब लिखेंगे तो ध्यान देना है प्यारे बच्चों op vector x का value क्या है आपका यहां 2 तो 2i cap plus 3j cap 2i cap plus तभी तो कह रहें हैं handwriting क्यों गरबढ़ हो रहा है चली हां 2i cap plus 3j cap ठीक है फिर चलो तो यहां पर oq vector की अगर बात करेंगे हम तो oq vector जब लिखेंगे आपका तो क्या हो जाएगा x का value कितना है minus 3i cap plus 4j cap फिर चलो तो प्यारे बच्चवा यहां पर o r vector अगर लिखेंगे तो o r vector x का value कितना है minus 2 तो minus 2i cap plus plus फिर से minus 2j cap है न जी तो यहां पर value क्या आजाएगा minus 2i cap और minus 2j cap चलो तो प्यारे बच्चों similarly हम लोग इसके बारे में बाद में करेंगे अब आपका यह value आ गया op vector equal to 2i cap plus 3j cap अब हमको इसका सिर्फ क्या चाहिए magnitude चाहिए तो क्या बोले हैं इसका modulus निकाल लो तो op vector का जब तू modulus निकालोगे तो x के साथ आपका sorry x का value यहाँ पे क्या है 2 है तो 2 का स्क्वार यानि i के साथ यह आपका 3 है तो 3 का स्क्वार तो क्या हो जाएगा 4 plus 9 that is root under 13 unit अब देख तो प्यारे बचवा यहीं पे unit मतलब यहाँ पे meter centimeter जो आपका value होगा उसको हम लोग यहां रखेंगे अब देखो तो यहाँ पे ध्यान देना है सब लोगों को एकदम ध्यान दीजेगा कि यह आपको vector के रूप में अगर इसी को माले जे Cartesian coordinate में अगर इस point का हमको location दिया हुआ है तो distance formula से देखो ना op equal to क्या निकालोगे x2 minus x1 का square तो यहाँ पे तो origin का coordinate 0,0 सब लोग समझ रहे हो ना तो क्या हो जाएगा 2 minus 0 का square अप plus 3 minus 0 का square अरे होगा ना कि x2 minus x1 का square plus y2 minus y1 का square तो यहाँ से भी तो देखो आपका 2 का square और plus 3 का square तो कितना आ गया 4 plus 9 यानि root under आपका 13 unit समझ रहे हो कोई दिकत कोई confusion अब चलिए इस बात को जब हम लोग समझ रहे हैं सारी बाते अब clear है तो अब यहाँ पे देखिए तो आपको अब यहाँ पे भी वही calculation हम लोग करेंगे और यहाँ पे ध्यान देखना है प्यारे बच्छों की कैसे हम लोग का यह value आता oq vector equal to minus 3 i plus 4 j है तो oq vector का भी हम लोग यहाँ पे modulus निकालेंगे सब लोग attention इसका अगर माली जे modulus निकालेंगे तो देखो root under अब i के साथ क्या है minus 3 है i के साथ क्या है minus 3 का square और j के साथ क्या है आपका 4 का square तो क्या हो जाएगा बच्छरे आपका यह 9 प्लस 16 न हो जाएगा 9 प्लस 16 न होगा तो 25 हो जाएगा और 25 का square root आपका 5 unit हो जाएगा अब चलो यह तो modulus में हम लोग निकाल लिए अब देखो तो हम distance formula से अगर oq का value अगर निकालना चाहेंगे तो distance formula में देखो तो यह आपका यह आपका x2 का value यह y2 का value और x1 y1 तो आपका 0,0 ना तो x2 minus x1 तो minus 3, minus 0 का square फिर प्लस 4 minus 0 का square होगा ना 4 minus 0 का square होगा तो फिर से देखे प्यारे बचवा यहीं पे आपका यह value आ जाएगा minus 3 का square और प्लस 4 का square तो minus 3 का square आपका 9 आप 4 का आपका कितना 16 तो root अंडर आपका कितना रहे 25 तो value क्या आपका 25 इनिट तो देख तो प्यारे बच्चा यहाँ भी वही value और यहाँ भी यही value तो यह बात तो confirm हो गया ना हमारा ध्यान से सुनना है कि यह बात तो एकदम confirm है परके लिख रहे हैं तो उसके magnitude में हम कोई change निला रहे हैं उसमें में एक extra direction को जोर रहे हैं तो इसलिए तो मैंने आपको बताया जिस भी physical quantity को represent करने के लिए या जिस भी physical quantity को पढ़ने के लिए समझने के लिए व्यक्त करने के लिए derive करने के लिए analysis करने के लिए अगर हमें direction के आवसकता पर गई तो वो vector है और जिसके लिए direction के आवसकता नहीं पड़ी वो आपका skiller है चलो अब आगे देखो तो यहाँ पर अब OR का value हम लोग निकालते हैं तो OR का जब modulus तुम निकालोगे तो देखो तो यहाँ एकदम simple है अब OR में I के साथ क्या है बिटा minus 2 है तो minus 2 का square फिर plus J के साथ क्या है minus 2 है तो minus 2 के square यह बात पर बच्चा ध्यान नहीं देता है अकसर क्या करता है यहाँ पर I के साथ minus 2 लेता है plus यहाँ पर minus कर देता है यहाँ का minus देखे नहीं यहाँ पर always plus होगा आपका यहाँ देखे यह plus है ना आपका Y का value minus 2 है ना कि मालिजे की वेक्टर का मालिजे की जो आप मतलब value को आप change करेंगे तो यहाँ पर देखे minus 2 और यहाँ पर आपका minus 2 यह value है ना तो mid में आपका plus यहाँ पर plus ही रहेगा और यह आपका हो जाएगा क्या देखो तो 4 plus 4 यहनी root अपका 8 इसको आप 2 root 2 unit लिख सकते हो हाँ यह ना फिर इसको अगर मालो distance formula से हम और का value निकालना चाहेंगे तो देखो तो अब distance formula से आपका यह क्या है x2, y2 और यह x1, y1 तो x2 minus x1 का square तो minus 2 minus 0 का square यहाँ पर करोगे ना minus 2 minus 0 का square और फिर minus 2 minus 0 का square तो देखो तो यहाँ भी तो value आपका यह आएगा ना minus 2 का square पलस minus 2 का square यहनी आपका 4 plus 4 that is root under 8 यहनी 2 root 2 unit आपका value आ जाएगा बताओ तो बाबू सब लोगों को आया समझ में यहाँ तक बाते जो मैं बता रहा हूँ कि जो vector को हम लोग किसी भी form में represent करें और स्री कहा रहें vector को किसी भी form में यानि Cartesian coordinate में अगर हमारा कोई point का location दिया हुआ है और उसको अगर हम लोग vector के रूप में अगर represent करें तो फिर vector का तो magnitude जो हम लोगों को मिलता है वही Cartesian coordinate में हम लोग distance formula से भी निकालते हैं तो यह आप लोग को अच्छे से समझ में आया है तो हमें एक बार comment करें फटाफट सब लोग कितने बच्चे भी class join कि हुए हो बहुत कम बच्चे तुम्हारे बैच में तो इतने कम बच्चे नहीं है बाकी सब लोग कहां हो चलो तो सब लोग अपना अपना नाम बताओ तो जल्दी कौन-कौन लोग class में हो अभी अन्कित है और अधित्या है और बाकी लोग और और सब लोग कहां हो अधित्यानन्द येस देन कृष्णा और बिवेक दीपक चलो और बाकी लोग सब लोग class को चलिए तो अब बढ़ते हैं आगे class को जोईन करिए और आगे अब चलो तो यहां से जब बाते आप लोग को समझ में आ गया तो अब देखिए अच्छे से मैं उमीद करता हूं कि आपको कार्टिजन कोडिनेट आपको polar कोडिनेट और आपको माल लिजे कि polar कोडिनेट और कार्टिजन कोडिनेट में जो relations है वो आपको कोई confusion आपको नहीं होगा ठीक इसी तरह से प्यारे बचो अब जिसे मैंने कार्टिजन कोडिनेट पर अब जिसे एक point हमारा यहां पर बच गय एक पॉइंट देखो तो क्या हमारा बच गया एक पॉइंट हमारा क्या बच गया ओएस वेक्टर तो ओएस वेक्टर को कैसे लिखोगे देखो तो 4i पलस 4i पलस माइनस 3 j cap लिखोगे न तो value क्या हो जाएगा 4i cap माइनस 3 j cap अब इसका जब हम लोगों को magnitude अगर चाहिए तो क्या करेंगे ओएस वेक्टर ले लेंगे और आपका क्या हो जाएगा 4 का स्क्वाइर पलस माइनस 3 का स्क्वाइर तो 4 4 r 16 अब माइनस 3 आपका 9 तो root under bit array 25 तो ये आपका हो जाएगा क्या 5 unit हाँ या न अब इसी को मालो कि तुम Cartesian coordinate का distance formula भी लगा कि तुम इसका value निकाल सकते हो जैसा मैंने भी बताया हाँ या न कोई confusion इसमें तो चलिए PQRS रिपीट हो गया one second फिर से कहाँ पर यहाँ यह PQ है न यह यह Q है PQ यह तो लिखा न मैंने OQ PQRS ठीक है तो सम मैंने आपको बता दिया चलिए अब बढ़ते हैं आगे प्यारे बच्छो अब धियान देना है आगे अब हम लोग क्या करते हैं न कि यहाँ पे polar coordinate में एक बार हम लोगों का data दिया हुआ रहेगा तब हम लोग कैसे इसका value निकालेंगे उसको हम लोग देख लेते हैं ठीक है PQRS सब तो हो गया ना हाँ ग्राफ में सब बताते हैं तो चलो तो प्यारे बच्छो ध्यान देना है अब देखना है कि polar coordinate में ध्यान दिजेगा प्यारे बच्छोरे कि polar coordinate में यहाँ पे polar coordinate में माल लिजे कि आपको किसी भी point का आपको धिया हुआ है location अब यह दे दिया जैसे मालो तो पी का गयलू दे दिया है टू मीटर कोमा 30 डिगरी अठू मीटर नहीं भी दिया हुआ हो सकता है मीटर नहीं दिया हुआ रहेगा सेंटी मीटर भी नहीं दिया हुआ है मीटर छोर ना भी अभी हम लोग unit के चकर में कह है पढ़ेंगे पहले concept समझ लेते हैं क्या तो टू कोमा आपको 30 डिगरी दिया हुआ है तो यानि आर कोमा थीटा दिया हुआ है पोलर कोडिनेट में तो हम लोग आर कोमा थीटा के दोरा ना तो आपका ये क्या दिया हुआ है R, Theta सब लोग समझो यह क्या दिया हुआ है आपका R, Theta अब इसको अपन वेक्टर के साथ रिप्रेजेंट करना है जब O से P हम लोग वेक्टर के form में अगर इसको रिप्रेजेंट करेंगे तो सब से पहले जब हम polar coordinate आपको पढ़ाए तो बस इस problem में आपको मैं फिर से हिंट दे देता हूँ आगे मुझे ना देना पड़े यह तुम लोग आस्वास्थ हमे करोगे तो यहां से यह distance तुम्हारा X और यह Y और X distance का value क्या होता है वो तो मैं निकाल दिया हूँ न कि R cos Theta होता है है ना और यहां पे प्यारे बच्चों क्या R sin Theta होता है कोई दिकत अब यह R cos Theta होता है तो 2 cos क्या 30 degree और यह आपका क्या 2 sin 30 degree तो देखो तो इसका Cartesian coordinate आपका यहां पे जो हम लोग लिखेंगे तो वो होगा हमारा 2 cos 30 degree 2 sin 30 degree अब इसको अगर vector form में हम लोग लिखेंगे तो यहां देखो op vector equal to जो हम लोग लिखेंगे तो लिखेंगे 2 cos 30 degree i cap फिर 2 sin 30 degree j cap तो क्या हो जाएगा 2 into root 3 by 2 i cap फिर आपका 2 into 1 by 2 j cap 2 से 2 cancel यहां भी 2 से 2 cancel तो क्या आगया root 3 i cap और यहां पे आपका j cap यह आपका op vector equal to आगया अगर polar coordinate में दिया हुआ रहेगा तब अब प्यारे बच्चों इसका अगर हम लोग magnitude निकाल लेते हैं magnitude इसका भी निकाल सकते हैं तो मॉडलस निकालेंगे तो जब इसका मॉडलस निकालेंगे तो ध्यान दो यहां पे i के साथ क्या है root 3 का square और j के साथ क्या है 1 ही तो है सिर्फ हाँ यह ना j के साथ क्या है रहे यह तो 1 इन है सिर्फ j लिखा हुआ है तो 1 into j ने लिख सकते हो 2 unit, क्या तुम्हारा यही value है, कोई दिक्कत इसमें, तो यानि जो आपका इसका magnitude है, उसी को हम लोग represent किये हैं, direction लगा के, direction कैसे निकालेंगे वो अलग से, अभी पहले magnitude सीख लो, आप देखो तो प्यारे वच्चों, यहीं पे हम लोग ध्यान देते हैं, अब मालो की तुम्ह तुम्हारा 3,45 degree है, 3,45 degree है, एक point का तुम्हारा polar coordinate में location, यह O, अब इस point को हम P न लेके, हना P न लेके हम Q ले लेते हैं, इसको हम लोग क्या करेंगे, कि Q ले लेंगे, अब इसको जब vector form में लिखोगे न तो देखो, O Q vector equal to, अब मैं direct लिखता हूँ, देखो तो, अब direct हम लोग बीना अब यह perpendicular वगेरे draw किये हुए, देखना है यहाँ पर प्यारे बच्चो, 3 cos, 45 degree, eye cap, और 3 sign, 45 degree, j cap, सब लोगों को यह आया है, सब लोगों को आया है, सर, camera धुंदला हो गया है, काय है रे बच्चा, camera काय धुंदला, camera तो आपका ठीक है, किसी भी परकार का दिक दिकत तो नहीं है, हम तो यहाँ स्क्रीन पर देख रहे है, क्या, कोई परिशानी है, ठीक है ना अब, कोई दिकत ने ना, camera तो आपका ठीक है, एक मिनट भी पर भी पर भी पर देख रहे है, हम चलो, अब, क्लियर है न, बभुरे, अब, उमीद करते हैं कि क्लियर होगा, सारी चीजें, तो चलो, कोई बात ने हो सकता है, वो, क्वालिटी थोड़ा बढ़ा लो, न, तुम लोग तो, डाटा बचा के रखते हो, रील देखने के लिए, है, यह, तुम, कितना मन लो, कि जो, तुम लोग, सोट, सारील के पिछ, पढ़ाई करने रे, वेक्टर, उड़े, फिजिक्स का एकदम, बेस है, वेक्टर बढ़ियां, तो, फिजिक्स को एकदम, उड़ा देंगे, यहां, तुम लोग, फोकस करता नहीं, चलो, तो, यह वैलू, तुम लोगों का आया है, कोडिनेट से, जब हम कार्टिजन कोडिनेट में कनवर्ट किया है, तो, क्या तुम लोगों के पास यह वैलू आया है, तो, देखो, अब इसका हम लोग मैगनिचूड निकाल के देखेंगे, तो, आपका क्या हो जाएगा, ओक्यू वेक्टर का, जब मोडलस निकालेंगे, एक मिनट, इससे पहले थोड़ा सा step और हम लोगों को solve करना होगा, क्या करना होगा सर, यहाँ पे theta का जो हमारा value है, cos 45, तो, क्या value होता है, 1 by root 2 i cap, यहाँ पे फिर आपका क्या हो जाएगा, sin 45 का फिर value 1 by root 2, आपका यहाँ j cap, यानि 3 by root 2 i cap, पलस 3 by root 2 j cap, अब इसका अगर हम लोग modulus निकालेंगे, अब इसका अगर modulus निकालेंगे, तो आपका 3 by root 2 का square, और पलस 3 by root 2 का square, तो ध्यान दीजेगा, प्यारे बच्चों, यहाँ से, एकदम सब लोग, कि OQ vector equal to आपका आजाएगा, ध्यान दीजेगा, सब लोग, कि आपका 3 by root 2, यानि 9 by 2, ध्यान दीज हो जाएगा, सब लोग, 3 by root 2 हैने square, तो 9 by 2, और फिर आपका इहाँ पे 9 by 2 हो जाएगा, 3, 3, 9, root 2 का आपका 2 हो जाएगा, तब प्यारे बच्चबार, यहाँ पे तुम अगर 2 LCM लोगे, तो कितना आजाएगा, 18 by 2, that is 9 by 9, 18 by 2, 9, यानि आपका 3, तो क्या आपका OQ line का ज ध्यान दो, अंकीत डाटा कैसे खतम हो गया, एक्स्टा रिचार्ज करो, चार घंटे का क्लास ने डाटा लोड लिता है, डाटा कैसे खत्म तुम लोग कर लिया, कैसे काम चलेगा, ऐसे डाटा खत्म होता है, चलो जल्दी करो, बदमासीन है, आप चल तो बटा, और इसके अभी हम आपको और एंगल, एंगल अभी आपको 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री तक ही पता है, ऐसे 120 डिग्री वगर पे भी रिपरजेंटेशन करेंगा, अभी तो आपको हम बेसिक सिखा रहे हैं, यहां तक सब लोगों को आया, समझ में, डाटा 2 GB काफी ह है, अगर 2 GB फोन में डाटा रहेगा, तो आप अच्छे से पढ़ सकते हो, इसलिए सुवा सुवा क्लास दिये हैं लेके, सात वजे से कि कोई डाटा आपका खत्म ना हो, और सारी डाटा पढ़ाए में यूज हो, डाटा खत्म नहीं हुआ है, डाटा बचाए हुए हैं, कु कोईशन्स और ले लो तुम लोग, जल्दी करो, अब एक कोईशन्स और मैं लेता हूँ, और अब की बार मैं उमीद करूँगा कि तुम लोग मुझे सॉल्व करके दोगे, अब ये पॉइंट हमने ले लिया S, और इसका कोडिनेट है 6,60 डिगरी, कितना है, 6,6,60 डिगरी ह तो चलिए, इसको जब हम लोग वेक्टर में अगर रिपर्जेंट करेंगे, तो OS वेक्टर इक्वल टू लिखेंगे, 6,COS, 60 डिगरी, I, कैप, पलस, 6,Sine, 60 डिगरी, J, कैप, लिखेंगे ना, तो देखो तो यहाँ, OS वेक्टर इक्वल टू, 6 इन्टू, 6 इन्टू, 1 बाइ 2, I, कैप, और फिर 6 इन्टू, रूट 3 बाइ 2, J, कैप, तो यह कैंसील हो कि आपका 3, और यह भी आपका 3, तो OS वेक्टर इक्वल टू आपका हो जाएगा, 3 I, कैप, पलस, 3 रूट 3, J, कैप, तो OS वेक्टर को जब हम लोग मॉडलस में लेंगे, तो द देख रे, प्यारे बचवा, 3 का square, पलस, 3 रूट 3 का square करोगे, तो कितना आजाएगा आपका यह, 9 और यह 9 इन्टू 3 नहीं होगा, देखो, तो 3 का square करोगे, 9 और रूट 3 का तो 3 हो जाएगा, तो कितना, 9, आप पलस, कितना, 27, that is कितना, 36, बाहर कितना आया, 6 unit, कोई दिक कोई confusion चलो very good सब लोगों का अंसर आ रहा है तो सीख गए ना आप लोग कि अगर कार्टीजन कोडिनेट में दिया हुआ रहे तो और polar कोडिनेट में दिया हुआ रहे तो किसी भी कोडिनेट में दिया हुआ रहेगा हम easily मालीजी वेक्टर फॉर में उसको रिपरजेंट कर सकते हैं और उसके magnitude में कोई changing नहीं आता है इसके बाद प्यारे बच्चों यहां पर मैंने आपको justice से पहले मैंने आपको 3D कोडिनेट में भी मैंने आपको रिपरजेंट 3D रिपरजेंटिशन में नहीं किया ना भी कहाँ पर यहां पर questions मैंने नहीं करा एक 3D मुझे लगा कि एक कोई चीच छूट रहा है अब आपको मैंने polar coordinate Cartesian coordinate Cartesian coordinate मैंने आपको 2D X,Y पर आपको ना हना X,Y पर मैंने आपको बता दिया अब हम X,Y,Z पर आएंगे बस एक last question आपका फिर आगे हम लोग topic परना शुरू करेंगे देखो तो अगर मनलो यहां पर आपका 3D में आपका यह X, यह Y sorry यह X, यह Y और Z तो आपका अगर मालेजे coordinate अगर एक P vector का coordinate अगर 2,4,3 है यहनि X का value आपका 2,Y का value 4 और Z का value अगर आपका 3 है तो इसको आप किस तरह से vector form में represent करेंगे तो vector form में represent करने के लिए हम OP vector जब लिखेंगे तो OP vector equal to कुछने करेंगे 2Y plus 4J plus 3 के यह लिख देंगे अब इसका length तो जो distance formula से आएगा वही modulus of vector से आएगा तो modulus of vector निकालोगे तो 2 का square plus 4 का square plus 3 का square करोगे तो कितना हो जाएगा आपका यह 4 plus 16 plus 9 तो root under 29 unit आपका आजाएगा अगर distance formula तुम लगाओगे OP equal to root under तो X2 minus X1 का square plus Y2 minus Y1 का square plus Z2 minus Z1 का square तो देखो X2 का value क्या 2 और X1 का value 0 फिर आपका यहाँ पे Y2 का value 4 Y1 का value 0 और Z2 का value 3 और Z1 का value आपका 0 तो यहाँ से भी बिटा आपका वही value आएगा देखो 2 का square plus 4 का square plus 3 का square तो कितना आगया 4 plus 16 plus 9 root under 29 unit तो चाहे distance formula से निकालो या vector का modulus करके निकालो इसी तरह से बाबुरे एक point और हम लोग Q ले लेते हैं जिसका coordinate आपको दिया हुआ है minus 2,1,3 आपको यह दे दिया minus 2,1,3 तो क्या लिखोगो इसको OQ vector equal to देखो तो OQ vector equal to आप एक minute OQ vector equal to आप क्या लिखेंगे minus 2Y plus J plus 3 के आप इसका modulus निकाल लेंगे अगर माल लिजे इसी तरह से एक point आपका R है जिसका coordinate 2,1,2 है यानि आपका देखिए X का value यहां positive है Y और Z आपका negative है तो अगर इसको origin के respect में जब आप इसका vector form लिखेंगे OQ vector तो क्या जाएगा 2I cap plus 1 minute 2I cap plus minus 1 J cap फिर plus minus 2 K cap finally इसको क्या लिखेंगे 2I cap minus J cap minus 2 K cap अब इसका अगर modulus निकाल ला हो तो क्या मैं इधर निकाल दो यहां पे मैं थोड़ा सा जगा का permission आपको ले लेता हूँ तो देखो तो यहां क्या है प्यारे बच्चो O R vector equal to आपका 2I cap minus J cap minus 2 K cap तो क्या आजाएगा यहां O R vector का जब modulus निकालोगे तो root under देखो तो यहां सीखना है क्या I के साथ क्या है 2 का square plus J के साथ क्या है minus 1 का square और K के साथ क्या है minus 2 का square तो देखो तो प्यारे बच्चारे कितना है आपका यह 4 plus 1 plus 4 कितना root under 9 आपका 3 unit answer आगया बताओ चिती जितना answer आया है तुमारा root 14 कैसे लिए आया रहे हां अच्छा O Q का value 9 plus 1 हा 14 O Q का value root 14 और इसका O R का O R का value 3 unit आया है जल्दी बचाओ सब लोग यहां तक सब लोगों को समझ में अच्छे से आया किनी लोगों कोई confusion तो नहीं काफी देर लगा आप लोगों को हर चीज को explain करने में यहां तक में किनी बच्चों को किसी परकार का कोई दिक्कत नहीं ना बताओ जल्दी चलो अब जब यहां तक बाते हैं हमारे सारे clears हैं सब कुछ हम लोगों को जब समझ में आया है तो अब हम आगे बढ़ते हैं इस topic को लेके अब अपने past vector can be divided into two types अब हम लोग physical quantity को पहले दो पार्ट में divide किये physical quantity को हम लोग दो पार्ट में divide किये कौन कौन vector और scalar scalar या vector या वेक्टर या जिस physical quantity को लिखने के लिए जिस physical quantity को represent करने के लिए जिस physical quantity को derive करने के लिए हमें सिर्फ और सिर्फ magnitude की ज़ुरत होती है उसे हम scalar कहते हैं लेकिन जिस physical quantity को लिखने के लिए represent करने के लिए हमें magnitude के साथ direction की भी जुरत परती है तो उसे हम vector कहते हैं अब right now vector can be classified into two terms या two types लेकिन vectors can be divided into two types पहला आपका क्या है? polar vectors these are those vectors which have a starting point these are those vectors which have a starting point और a point of application यानि ये वो vectors हैं कि जिनके पास starting point होता है या वो point application यानि एक बिंदू से दूसरे बिंदू एक point से दूसरे point तक इसको हम polar vector कहते हैं इसका example क्या है displacement इसका example क्या है force अच्छा प्यारे बच्चो एक बात में तुम लोगों को बता दूँ कि तुम लोग distance और displacement तो समझता होगा distance and displacement मैं एक बार में आपको सिर्फ समझा देता हूँ और फिर मैं आगे बढ़ लेगा मतलब उस topic पे हमको जाना है अब देखिए माल लिजे जैसे यहाँ पर प्यारे बच्चो यहाँ पर ध्यान देना है कि आपको अगर माल लिजे कि यह अपना सिक्ष्यकुंज institute है और यह आपका अगर माल लिजे घर तो आप institute से जब छुटी होती है आप घर से जब institute आते हो तो मालों की छुटी होने के बाद आप इस तरह के path को follow करके आप घर पहुंचते हो यह आपका real path है यह actual path है कि जिसको आप travel करके आप यहां से अपने घर को जाते हो तो आप देखो सिक्षा कुन से घर जाने के लिए जिस real path जिस actual path को तुम follow कियो हो उसके पास कोई एक definite direction नहीं है कोई एक fixed direction नहीं है पहले हम इधर गए फिर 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 इधर गए यानि actual path को हम किसी एक single direction से define नहीं कर सकते हैं तो यहां पे आपका actual path length को क्या बोलते हैं बोलो actual path length को बोलते हैं distance और actual path length के पास कोई fixed आपका direction नहीं है तो इसलिए क्या है a scalar अब आजाओ तो प्यारे बच्चों यहां से direct मैं आपको घर से direct सिक्षा कुझ यह वाला path कभी-कभी possible हो सकता है कभी-कभी possible नहीं होगा अगर आप coaching के बिल्कुल नजदिक में आपका घर है तब भी यह possible नहीं होगा क्योंकि classroom से निकल के stairs होके घूमते हुए निकलोगे न बाहर है न तो जब मालो कि जो classroom से आप निकल के और सिरी से निकलोगे सिरी से फिर केंपस में जाओगे केंपस से फिर बाहर निकलोगे फिर भी आप टेढ़ा मेडा यानि स्ट्रेट का कोई चांस नहीं है हाँ classroom में हम इस digital board से सामने वाले window तक अगर मैं जाओं तो वो इसके पास एक आपका ना fixed direction है ये जो आपका है इसका ये fixed direction है ध्यान दीजिएगा ये fixed direction यानि s k से direct आपका h यानि सिक्छा कुंज से घर जाने के लिए आपके पास एक fixed direction है और ये shortest path between the two points यानि सिक्छा कुंज और घर के beach का जो actual path तो है लेकिन shortest path आपका ये white lines है इसको हम लोग प्यारे बच्चोरे बोलते है क्या displacement क्या बोलते है displacement अब हम लोग distance को define भी करते हैं कि actual path length covered by the body is known by distance and shortest path between the two points देहान से सुनना है actual path length covered by the body between the two points known by distance it has not a fixed direction और यहाँ पे shortest path between the two points यानि सिक्छा कुंज और घर के बीच का जो shortest path आपका है ये white line तो shortest path between the two points is known as displacement and displacement has a fixed direction आप ये देख रहे हो तो displacement आपका क्या है vector quantity है displacement आपका क्या है कि vector quantity है तो अब चलो तो ध्यान देना है प्यारे बच्छों आगे अब इसके बाद हम लोग ध्यान देते हैं इसके आगे है ना अब हमारा final जो displacement waktu हम लोग निकाल लिये तो इसके बाद अब हमारा एक मिनट हाँ तो distance of displacement आपको मैंने समझा दिया तो अब हमारा आ रहा है कि vectors can be divided into two types के बारे में polar vectors के बारे में जो मैंने आपको बताया कि जिसके पास आपका starting या starting point होते हैं या point application होते हैं तो उसको हम लोग polar vector कहते हैं इसमें जो आपका displacement है तो जै point P आपका माल लिजे इस point पे है और point Q अगर आपका माल लेते हैं कि हम लोग यहाँ पे है तो point से point ही तो आपका यह जो आप arrow draw कर रहे हो point से point तो यह आपका क्या है कि point P और Q के बीच का क्या है displacement है तो इसको हम लोग polar vector अगर माल लोग कोई body आपका है यहाँ पे रखा हुआ और इस पे आप क्या करते हो कि force आप लगा रहे हो ना आप इस पे force लगा रहे हो तो force लगने के बाद body अपना position change force के direction में करेगा तो force जो हमारा body पे जो लग रहा है तो यह भी आपका point application है समझ गया ना इसको भी हम लोग क्या बोलते हैं यह आपका point application तो यह भी आपका position A तो when we applied a force on a body then body change its position from point A to point B यानि A से B जो आपका change किया तो force लगने के बाद body में जो आपका position changing आया यह भी तो आपका point application है तो आपका definition according to definition कि these are those vectors which have a starting point और a point of application known by polar vectors तो example में जिस दिन मैंने आपको vectors पढ़ाया है आप यहाँ पे ध्यान दिजएगा जिस दिन मैंने आपको definition यानि last class में जो मैंने आपको vector का जो definition पराया है प्यारे बच्चो तो वहाँ पे देखिए तो आपको क्या क्या मैंने वेक्टर का use किया velocity है, acceleration है, momentum है, force है, यह सारे point application वाले ही है मैंने vectors को यहाँ पे लिखा है, तो यह सारे आपका polar vectors है, velocity भी आपका polar vectors है, acceleration भी मैं यहां पे बोल दू, linear momentum, यह बात ध्यान रखिएगा, अगर momentum तो दो तरह काई, angular momentum होता है, linear momentum होता है, अगर linear momentum, दोनों आपका vector है, linear भी और angular भी, तो अगर linear momentum की बात करें, तो polar होगा, और आपका force तो polar है ही, अभी प्यारे बच्चों, जब हम पढ़ रहे हैं आपको, जब मैं बता रहा हूँ, ध्यान दीजेगा आप, अब इसके बाद हम आते हैं यहां पे, अब इसके बाद आते हैं axial vector पे, तो these are those vectors which represent rotational effect and act along the axis of rotation in accordance with right hand screw rule, अब किसी body, यह जो आपका, यह वो vectors हैं, कि जिसको हम लोग rotational effect के द्वारा represent करते हैं, और act along the axis of rotation in accordance with the right hand screw rule, अब जब ध्यान दो एक बात पे, कि right hand screw rule को कैसे समझना है, अब देखो angular momentum है न यहाँ पे, तो angular momentum आपका axial vector है, और linear momentum आपका polar vector है, आप देखो तो प्यारे बच्चों यहाँ पे धियान देना है, एक हम लोग एक fixed axis ले लेते हैं यहाँ पे, एक आपका यह fixed axis ले लिए, और यहाँ पे एक body को हम लोग anti-clockwise direction में और एक body को हम लोग clockwise direction में rotate करते हैं यह आपका है axis of rotation आपका ठीक है देखो तो अब एक को हम लोग clockwise और एक को हम लोग anti-clockwise तब आज आओ तो यहाँ पे these are those vectors which represents rotational effect and act along axis of rotation in accordance with right hand screw rule right hand को ऐसे करके right hand है आपका यह इसके चारो finger को थम को आप उपर रखे और चारो finger को ऐसे करके आप bend कीजिए जिसे हम किये हुआ है तो यह चारो अंगली यह बता रहा है कि यह rotation है axis of rotation मतलब axis के about में rotate कर रहा है body इस direction में तो यह तो आपका anti-clockwise ना है बिटा और यह थम अगर कोई body anti-clockwise में अगर rotate करेगा तो उसका जो direction है वो perpendicular to the plane directed outward या इसे करोगे तो upward देखो तो आप द्यान दो आप लोग कभी nut पे bolt को tight किये हो आप देखो तो वहाँ ध्यान देना कि bolt को जब हम लोग clockwise direction में अगर move करते हैं तो वो अंदर की वो displaced करता है वो tight होता है और जब bolt को हम लोग anti-clockwise में अगर घुमाते हैं तो वो ढिला होता है खुलता है उसी को अगर हम ऐसे रखें और उसको अगर clockwise में घुमाएंगे तो वो हमारा downward direction में आएगा और जब हम लोग उसको anti-clockwise में घुमाएंगे तो upward तो यही right hand screw rule है right hand screw rule की four finger को यानि चारो finger को हम इस तरह से bend करते हैं कि जो हमारा rotation के direction को बताता है और thumb हमारा ध्यान से सुनना है कि उसमें जो position change हो रहा है उसके direction को बता रहा है तो अगर आप इसको ऐसे रखोगे तो देखो यह clockwise तो downward और ऐसे रखोगे तो clockwise upward तो यहां पे आपका जब हम clockwise में अगर ध्यान से सुनना है कि clockwise में अगर मालीजे body को हम लोग rotate करेंगे तो इसमें जो आपका displacement होगा वो क्या होगा आपका downward direction में होगा समझ रहे हो न और जब हम इसको anticlockwise में जब move कर रहे हैं तो इसका जो आपका position जो change होगा वो क्या होगा आपका upward direction में आपका होगा तो प्यारे बचो इसी बात को यहां पे ध्यान से आपको समझना था और इसी चीज़ को और इसी को हम axial vector कहते हैं क्योंकि axial vector में बोला ही गया है कि these are those vectors which represents rotational effect and act along the axis of rotation in accordance with the right hand screw rule यानि यह आपका rotational effect के कारण यहां पे जो position आपका change हो रहा है तो हम उसके कारण जो आपका direction जो depend करता है या मानले जो magnitude direction को जो हम represent करते हैं तो उसको हम लोग axial vector कहते हैं इसमें आपका क्या है angular velocity आपका यहां पे क्या जाएगा torque दूसरा आपका क्या आएगा angular momentum अब torque हम ल body पे ध्यान से सुनना है कि जब किसी body पे हम external force लगाते हैं या जब किसी body पे हम external effort लगाते हैं और body अपने axis के about में अगर rotate करने लगे तो हम बोलते हैं वहां पे torque आपका produce हुआ है तो body अपने axis के about में rotate करेगा या तो clockwise रोटेट करेगा या anti-clockwise तो upward और clockwise तो downward तो उसको हम ल clockwise ना है तो देखे perpendicular to the plane directed क्या बोलेंगे outward और यहां पर अगर मालीजे कि आपका अगर मैं according to मालीजे clockwise तो देखे आपका यह perpendicular to the plane directed inward बता बेटा यहां तक समझ में आया आप लोगों को यहां तक समझ में आया आप लोगों को किन ही लोगों को कोई दिकत सब लोगों को समझ में आया कोई दिकत किन ही को बाबुरे बता जल्दी चलो तो सब लोगों को समझ में आ गया तो ठीक है तो आज मैंने आपको vector का भी मैंने आपको classification कर दिया और कल होगा तो और हम इस पे आपको axial vector के और दो applications के बारे में बता के कल नहीं कल तो Sunday है कल आप लोगों कल लीव रहेगा फिर Monday से class रहेगा क्योंकि एक दिन पूरा plan भी तो करना होता है देखते हो न PPT बगर सब बना के सब arrange करना पड़ता है तब जाके न पढ़ाना पड़ेगा तो इतना पढ़ाया जा रहा है हर सब्जेक्ट में physics में chemistry में maths में और bio में आप अपना साथ साथ में notebook भी ready करते चलेंगे और जब हमारा offline class शुरू हो जाएगा तो जो topic हम आपको पढ़ाया है उस topic में आपका जो फिर से कोई अगर दिक्कत होगी तो हम आपको physically आपको हम उसका doubt दूर कर देंगे ठीक है प्यारे बच्चों लेते हैं आप लोगों से विदा मिलते हैं फिर से मंडे को तब तक आप लोगों को धेड़ सारा शिरवाद बहुत सारा प्यार खुस रहिए मस्त रहिए मन लगा के पड़ते रहिए और थोड़ा सा rails shorts पे ध्यान कम देना है carrier प और आप अभी लोगों का rails देखेंगे तो फिर आपका carrier चोपट हो जाएगा तो आप अपने आपको इतना बुलंद करो ना आप अपने आपको इतना मजबूत करो लोग आपका rails बनाए लोग आपको follow करें तो ठीक है बेटा thank you मिलते हैं